नमस्कार welcome you to world affairs. मैं prashant dhawan. Now recently France के प्रेसिडेंट emmanuel macron ये गए न्यूयॉर्क में यूनाइटेड नेशंस को एड्रेस करने के लिए। अब यूनाइटेड नेशंस में जब मैक्रोन स्पीच दे रहे थे तब इन्होंने PM Modi की एक सर्टन स्टेटमेंट का मेंशन किया और ये कहा कि PM Modi ने जब पुतिन के सामने बैठकर ये कहा कि आज का जो एरा है, आज का ज़माना है, ये वॉर का नहीं है, ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट थी। और यहाँ पर आप देख पाओगे आर्टिकल है, PM Modi was right when he said this is not time for war, French President Emmanuel Macron at United Nations. ये बहुत बड़ी बात है कि यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल का एक परमानेंट कंट्री हमारे देश की पीएम की स्टेटमेंट को कोट करता है russia ukraine war के बारे में बात करने के लिए। इससे क्लियरली हमको यही पता लगता है कि भारत का इन्फ्लुएंस और भारत का क्लाउड किस हद तक बढ़ चुका है। और emmanuel macron यहाँ पर नहीं रुके, उन्होंने यहाँ पर यह भी कहा कि देखिए आज के समय जो बात चल रही है ये ऐसा नहीं है कि वेस्टर्न कंट्रीज रशिया पे अटैक करना चाहती है या फिर रशिया रिवेंज चाहता है। दुनिया भर में देश नुकसान फेस कर रहे हैं because of Ukraine war. तो अब टाइम आ चुका है कि सारी ईगो, सारी प्राइड हम पीछे रखें और अभी के लिए हम इस वॉर को खत्म करें। फिर आगे उन्होंने ये भी कहा कि वो कंट्रीज जो अभी के लिए बिल्कुल साइलेंट बैठी हैं, फॉर एग्जांपल कई कंट्रीज हैं कुछ इसके बारे में ज़रा बोल नहीं रही वॉर के बारे में, जो कंट्रीज बिल्कुल साइलेंट बैठी हैं वो इंपीरियलिज्म को बढ़ावा दे रही हैं। और ये सब स्टेटमेंट emmanuel macron की एक ऐसे टाइम में आई थी जब कुछ ही घंटों पहले न्यूज़ आई है कि पुतिन ने मैक्रों की कॉल उठाने से मना कर दिया और व्लादिमीर पुतिन बहुत ही जल्द रशिया में कोई बड़ी अनाउंसमेंट करने वाले हैं। तो डिस्कस करते हैं इस टॉपिक को, बहुत कुछ आपको जानने को मिलेगा, मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे क्वेश्चन पूछूंगा। क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि एज ऑफ 2022 श्रीलंका का सबसे बड़ा लेंडर कौन सा देश बन चुका है? बायलैटरल लेंडर की मैं बात कर रहा हूं, मतलब कि उधार देने वाला देश आज के समय श्रीलंका को सबसे बड़ा कौन सा है? यह है यहाँ पे आपकी ऑप्शन, चाइना, इंडिया, जापान या फिर यूएसए। कमेंट सेक्शन में सब लोग करो आंसर, सही आंसर आपको मिलेगा वीडियो के अंत में। ना वैसे मैं आपको ये बता दूं, पिछले I think एक से लेकर डेढ़ दिन से लगातार लोग वेट कर रहे हैं कि पुतिन कब पूरे कंट्री को, एक्चुअली पूरे दुनिया को एड्रेस करेंगे, क्योंकि माना जा रहा है कि पुतिन कुछ बड़ी अनाउंसमेंट करने वाले हैं यूक्रेन वॉर को लेकर। ना ये अनाउंसमेंट क्या होगी, क्या ये सडनली वॉर रोक देंगे, चांसेस कम है उसके, क्या ये कुछ बड़े स्ट्राइक की बात करेंगे, क्या ये मोबिलाइजेशन के बारे में बात करेंगे। मोबिलाइजेशन का मतलब ये है कि 18 से लेकर 26-30 साल के आसपास जो भी मेल है रशिया में, वो चाहे या ना चाहे ज़बरदस्ती उनको आर्मी में डाल दिया जाएगा और रशियन संविधान के हिसाब से उन पर एक कानून लागू कर दिया जाएगा कि देश के लिए लड़ते समय अगर वो यूक्रेन के सामने सरेंडर करते हैं तो उनको 10 साल की सज़ा होगी। ऑफ कोर्स 10 साल की सज़ा तभी होगी जब रशियन आर्मी वापस वो एरिया कैप्चर करती है और वो सोल्जर रशिया की कस्टडी में आ जाता है। तो ये बात चल रही है, हो सकता है कि पुतिन ऐसा करे, मगर पुतिन बार बार अपना जो स्पीच है ये टाल रहे हैं। बताया जा रहा है कि रशिया पर पुतिन का जो कंट्रोल है ये धीरे धीरे इनके हाथ से फिसल रहा है। देखो, रीजन समझने के लिए आपको वर्ल्ड वॉर टू में जाना होगा कि जब हिटलर के साथ क्या हुआ था। 1944 का टाइम था, वर्ल्ड वॉर टू अपने पीक पर थी। हिटलर ने एक साथ कई कंट्रीज पर वॉर डिक्लेयर कर दी, फ्रांस कब्जा लिया, पोलैंड कब्जा लिया, नाजी जर्मनी फैल चुका था, फिर यूएसएसआर पे भी अटैक कर दिया, यूएसए से भी दुश्मनी है, उसके अलावा जर्मनी यूके को भी बॉम्ब कर रहा है। तो कई जर्मन जनरल्स थे, उन्होंने ये समझ लिया कि हिटलर जर्मनी को विनाश की तरफ लेके जा रहा है, एक दिन आएगा जब जर्मनी पर बॉम्बिंग होगी, और इवेंचुअली हुई भी। जर्मनी जब वर्ल्ड वॉर टू हारा तो आपको पता है क्या हुआ, जर्मनी का बंटवारा कर दिया गया, जर्मनी पर बहुत बॉम्बिंग करी गई। तो हिटलर के अंडर बहुत सारे जो इनके जनरल्स थे उन्होंने ये बात समझ ली और इन लोगों ने एक प्लान बनाया कि हिटलर को मार देते हैं। इस प्लान का नाम था ऑपरेशन वेलकायरी। जी हाँ, इसके बारे में आप पढ़ोगे, एक प्रॉपर ऑपरेशन था वॉन स्टॉफनबर्ग का, जो एक आर्मी जनरल थे अंडर हिटलर। इन्होंने जर्मनी के बाकी ऑफिसर्स के साथ मिलकर कोशिश करी हिटलर को बॉम्ब ब्लास्ट से मारने की, मगर यह प्लान फेल कर गया और उसके बाद वॉन स्टॉफनबर्ग को भी मार दिया गया। इस टॉपिक पर by the way Tom Cruise की एक प्रॉपर मूवी भी है वेलकायरी, और इस मूवी के बारे में मैं बात इसलिए कर रहा हूं क्योंकि आज के समय जो रशिया में न्यूज आ रही है उसको देखकर लोग कह रहे हैं कि ये वेलकायरी 2.0 है, रशिया में कभी भी तख्ता पलट हो सकता है, मिलिट्री के लोग पुतिन को उठा सकते हैं। क्योंकि देखो प्रॉब्लम ये है, पुतिन तो लगातार ऑर्डर दे रहे हैं, इन दी एंड ग्राउंड पर जो रशियन सोल्जर्स है ये मारे जा रहे हैं। और ये काफी हद तक अब ह्यूमिलेटिंग भी है रशिया के लिए कि बहुत सारा एरिया यूक्रेन का जो उन्होंने कब्जाया था ये छोड़ना पड़ा। और अब तो ज़ेलेंस्की ये भी कह रहे हैं कि क्राइमिया को हम वापस लेंगे। जी हाँ, यहाँ पर आप देख पाओगे ज़ेलेंस्की ने कसम खाई है कि क्राइमिया को ये रशिया से वापस लेंगे, जबकि क्राइमिया को रशिया ने कब्जाया था 2013 में। और इतना ही नहीं है, इवन टर्की जैसे देश भी मौका देखकर रशिया पे और प्रेशर डाल रहे हैं कि रशिया को अब हार मान लेनी चाहिए, क्राइमिया वापस जो उसके राइटफुल ओनर्स है मतलब कि यूक्रेन, इनको वापस क्राइमिया थमा दो। अब आप सोच कर देखो रशिया के लिए ये कितना बड़ा डिजास्टर होगा, इनकी इकोनॉमी डिस्ट्रॉय हो गई, सैंक्शंस इन पे लगा दिए गए, और अब जो एरिया इन्होंने कई सालों पहले कब्जा के अपने कंट्रोल में रखा हुआ है ये भी हाथ से निकल सकता है। तो अगेन पुतिन की तरफ रशियन मिलिट्री का ही गुस्सा लगातार बढ़ता जा रहा है और अब पुतिन पर है कि ये कैसे रशिया की इंटरनल पॉलिटिक्स को मैनेज करते हैं और पावर में बने रहते हैं। और कई रिपोर्ट्स यहाँ पर यह भी पब्लिश हुई है कि सिंस व्लादिमीर पुतिन एक तख्ता पलट की तरफ देख रहे हैं आज के समय क्रेमलिन में, तो डेस्परेशन में आके ना, एक बार को टेंशन में आके हो सकता है कि एक टैक्टिकल न्यूक्लियर स्ट्राइक भी कर दे। बाइडन ने ऑलरेडी इस पर कमेंट कर दिया, उन्होंने बार बार मीडिया के सामने कहा था रशिया को don't do it, don't do it, do not do it, nuclear strike मत यूज कर लेना यूक्रेन पर, उससे बात कहीं और चली जाएगी। तो फ्रेंच प्रेसिडेंट Emmanuel Macron को मैं कहूंगा कि ये एक ऐसे व्यक्ति हैं जो जेन्युइनली यूरोप में पीस चाहते हैं। यूएसए का मैं देख पा रहा हूं साफ साफ उनको कोई मतलब नहीं है, वो पूरा एक कॉन्टिनेंट दूर आराम से बैठे हैं, उनकी कंपनीज को प्रॉफिट हो रहा है लगातार, उनकी कंपनी जो वेपन्स हैं वो दे रही है अमेरिकन गवर्नमेंट को, अमेरिकन गवर्नमेंट ये वेपन्स दे रही है यूक्रेन को। यूएसए की डिफेंस कंपनीज ठीक ठाक प्रॉफिट कमा रही है आज के समय। मगर मैंने ऑब्जर्व किया है कि Emmanuel Macron जेन्युइनली चाहते हैं कि रशिया को इतना कोने में ना धकेल दिया जाए, एक्चुअली पुतिन को इतना ना धकेल दिया जाए कि ये लोग डेस्परेशन में आकर कुछ बड़ा स्टेप ले ले। इसलिए Emmanuel Macron ने आज से तीन महीने पहले ये भी कहा था कि रशिया को ह्यूमिलिएट मत करना, उनकी जो इज्जत है, आप कह लीजिए उनकी जो पगड़ी है वो मत उछाल देना, क्योंकि उसके बाद आदमी फिर अपनी इज्जत के लिए कुछ भी कर लेता है। और इसलिए PM Modi की जो स्टेटमेंट है ये मैटर करती है। हमने ये नहीं कहा कि रशिया गलत कर रहा है, रशिया को हार मान लेनी चाहिए या क्राइमिया वापस कर लो, हमने वो शरारती जो स्टेटमेंट्स है वो नहीं दी। हमने कैटेगोरिकली कहा कि अभी के लिए युद्ध बंद कर दीजिए, बैठो यूक्रेन के साथ, बस एंड द वॉर. अब रशिया अपनी तरफ से ये कहता है कि अब यूक्रेन नहीं मान रहा, यूक्रेन कह रहा है कि नहीं अभी तो हमारे पास वेपन्स हैं, मोमेंटम हमारे साथ है, हम वापस लेंगे अपनी ज़मीन। तो प्रॉब्लम कहीं ना कहीं है, मगर मेन अथॉरिटी रशिया के पास है। रशिया अगर चाहे, अभी के अभी चाहे तो वॉर ये रोक सकते हैं। डिफेंसिव स्टांस लेकर जो इनके पास ज़मीन है वो अपने पास रखें, यूक्रेन अपना शांत हो जाए और एक बार को हम डिप्लोमेटिकली पीसफुल तरीके से जो ये प्रॉब्लम है इसको सॉल्व करने की कोशिश करें। और इसलिए ना सिर्फ फ्रांस, इवन यूएसए ने भी कहा है कि बहुत ही वेलकम स्टेटमेंट है बाय PM Modi और ये क्लियर मैसेज है पुतिन को कि अब वॉर खत्म कर दो, नहीं तो दुनिया को बहुत ज़्यादा नुकसान होगा। और इन सब इवेंट्स को अगर हम इंडियन पर्सपेक्टिव से देखें तो क्लियरली इंडिया का जो स्टैचर है एज एन इंटरनेशनल पावर ये लगातार बढ़ा है। कंट्रीज भारत की तरफ देखती है, हमारी स्टेटमेंट क्या है, हमारा ओपिनियन क्या है, ये बहुत ज़्यादा मैटर करता है। और आप देखोगे इवेंचुअली जब यूक्रेन रशिया में पीस की बातचीत स्टार्ट होगी तब वहां पर भी इंडिया का क्रिटिकल रोल आपको मिलेगा। ना वापस आते हैं क्वेश्चन की तरफ कि एज ऑफ 2022 कौन सा कंट्री सबसे बड़ा लेंडर है टू श्रीलंका। तो सही उत्तर यहाँ पे है option B, the country of India. यहाँ पर आप देख पाओगे with 968 million dollars of loan India surpasses China to become the largest lender for Sri Lanka. ये टॉपिक बहुत हद तक न्यूज में था, याद रखिएगा, इसके बारे में एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे upsc, SSC, bank, NEET, IIT, JEE, comment section में जाओ इस वीडियो की और यहाँ पे पिन कमेंट में आपको मिलेगा ये लिंक और यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं the course of your choice. For example let's say आपको परचेज करना है आईआईटी एग्जाम का कोर्स, तो सिंपली यहाँ पर क्लिक करिए आईआईटी पर और यहाँ पे आप परचेज कर पाएंगे कोर्स ऑफ योर चॉइस। और जो प्राइसेस यहाँ पर लिखी है ना, फॉर एग्जांपल यहाँ पे आप देख पाओगे लिखा है कि आप 42 मंथ का जो कोर्स है ये आप परचेज कर सकते हैं सिर्फ उन्नीस सौ रुपये पर मंथ देकर। ये प्राइस पे करने की आवश्यकता बिल्कुल नहीं है। सिंपली यहाँ पर कोड यूज़ करिए PD10 और प्राइसेस गिरना स्टार्ट हो जाएंगे। ये कोड आपको डिस्काउंट देगा upsc, एसएससी, नीट किसी भी एग्जाम के कोर्स में on Unacademy. So use the code PD10 and save your hard earned money. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.